बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तीसरा पार्ट है हमारे लेक्चर का रिएक्शंस ऑफ alkenes. Alkenes बेटा दो तरह के रिएक्शंस शो करते हैं, एक तो एडिशन रिएक्शंस और दूसरे ऑक्सीडेशन रिएक्शंस। डबल बॉन्ड पर जब कोई चीज़ ऐड हो जाती है तो उन्हें हम एडिशन रिएक्शंस कहते हैं और सिंगल बॉन्ड में वो कन्वर्ट हो जाते हैं। एडिशन हो सकती है हाइड्रोजन की, एडिशन हाइड्रोजन हेलाइड्स की, एच एक्स की, एडिशन सल्फ्यूरिक एसिड की, एडिशन हेलोजन्स की यानी एक्स टू की, एडिशन ऑफ हाइपोहेलस एसिड्स की। तो हम इनको बारी बारी डिस्कस करते हैं। एडिशन ऑफ हाइड्रोजन यानी हाइड्रोजनेशन, हम पहले भी रिएक्शन देख चुके हैं alkenes की प्रिपरेशन में। हाइड्रोजन का एक मॉलिक्यूल ऐड हो जाता है डबल बॉन्ड की पोजीशन पे और बॉन्ड सिंगल हो जाते हैं। इसके लिए कैटलिस्ट भी हम यूज़ करते हैं और टेम्परेचर भी हाई करते हैं। प्लाटिनम, पैलेडियम या निकल, जिसको हम रेने निकल भी कहते हैं, ये ऐड होता है। जितने डबल बॉन्ड्स होते हैं उतने मॉलिक्यूल्स हाइड्रोजन के उस जगह पर ऐड हो जाते हैं और as a result heat of hydrogenation, जब बॉन्ड टूटता है तो हीट रिलीज़ होती है। इसी तरह से बेंजीन है हमारे पास। बेंजीन के यहाँ पर तीन डबल बॉन्ड्स हैं। ये कैसे हमें प्रूफ हुआ कि तीन हाइड्रोजन के मॉलिक्यूल्स ऐड हुए और वो किस में कब तब्दील हो गया, साइक्लोहेक्सेन में। हर कार्बन पे, हर कोने पे जो बेंजीन के एक हाइड्रोजन है, ठीक है, बाकी ये छः हाइड्रोजन छः कार्बन्स पे ऐड हो जाते हैं, साइक्लोहेक्सेन बन जाते हैं। और जो हीट रिलीज़ होती है एक डबल बॉन्ड के लिए वो 120 किलो जाउल पर मोल होती है और बेंजीन के लिए जो है वो ये ट्रिपल टाइम्स रिलीज़ हुई हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन, ठीक है। फिर हमारे पास बेटा एडिशन ऑफ एच एक्स आ जाता है और अल्कीन का मॉलिक्यूल है एच एक्स, यानी एग्जांपल दे दी है, एच सी एल ऐड होगा तो हमारे पास क्या होता है कि ये हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन इसमें से एक कार्बन पे ऐड हो जाता है, वो सी एच थ्री बन जाता है और सिंगल बॉन्ड हो जाता है सी एच टू और एक जगह पर यहाँ पे क्या होता है सी एल ऐड हो जाता है, अल्काइल हेलाइड बन जाता है हमारे पास। इसका मैकेनिज़्म क्या है, ये होता है मार्कोनिकोव्स रूल के तहत होता है ये, ठीक है। अब हम देखते हैं ये क्या है हमारे पास के, हाँ जी, तो हमारे पास ये है डबल बॉन्ड न्यूक्लियोफाइल के तौर पे एक्ट करता है, pi electrons, H partial positive और X partial negative, pi electrons nucleophile electrophile पे अटैक करता है, इसको अपने साथ जो है वो अटैच करवा लेता है कोई से भी एक कार्बन पे। तो ये सी एच थ्री ये पूरे हो गए। जब ये पूरे हो गए तो यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन गया है यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो गई है, कार्बोकैटायन बन गया है और एक्स जो है वो एक्स नेगेटिव के तौर पे अलहदा हो जाता है।
फिर जब एक्स नेगेटिव है, ये न्यूक्लियोफाइल के तौर पे एक्ट करता है इस कार्बोकैटाइन पर, यहाँ पर ये न्यूक्लियोफिलिक और इलेक्ट्रोफिलिक अटैक होता है, एक्स नेगेटिव इसके साथ अटैच हो जाता है, तो ये हमारे पास क्या है, एक्स नेगेटिव। मार्कोनिकॉफ्स रूल यहाँ पर अप्लाई होता है कि नेगेटिव पार्ट, ये रूल हमें क्या कहता है, negative part of the adding reagent goes to that carbon. Adding reagent का जो नेगेटिव पार्ट होता है वो उस कार्बन पे जाके अटैच होता है जिस कार्बन पर उस कार्बन डबल बॉन्ड वाले कार्बन एटम के उस कार्बन पे अटैच होता है जिसके पास less number of hydrogen atoms हैं। तो यहाँ पे तीन है, यहाँ पे नहीं ऐड हो सकता, दो वाले हाइड्रोजन के पास ऐड होगा, कार्बोकैटाइन यहाँ पर बनेगा और ये इस तरह से ऐड हो जाएगा। तो ये हमारे पास है addition of hydrogen halide. Then हमारे पास आता है addition of sulphuric acid. Sulphuric acid को हम किस तरीके से लिख सकते हैं, एच ओ, ठीक है, ये एक हाइड्रोजन, दूसरा हाइड्रोजन एच टू और एस ओ फोर, चार हमारे पास ये हैं। इसका ये हाइड्रोजन एच पॉजिटिव के तौर पे चला जाता है, बाकी एस ओ थ्री एच, ठीक है, बाकी हमारे पास ये बचता है। तो क्या करता है ये एच पॉजिटिव के तौर वाला हाइड्रोजन पर अटैक होता है न्यूक्लियोफाइल का, पाई इलेक्ट्रॉन्स का, ठीक है, और ये इसी तरह से सी एच थ्री अपने साथ लगा लेंगे और जहाँ पर लेस रिएजेंट होंगे, लेस हाइड्रोजन एटम्स होंगे, उस पर ये negative part of the reagent जाएगा। ये कौन सा हमारा, ये पूरे का पूरा O S O three H उसके साथ जाएगा, ठीक है, ओ और ये एस ओ थ्री एच, ये नेगेटिव पार्ट है रिएजेंट का, ठीक है, ये हमारे पास यहाँ पर जाएगा जहाँ पर less number of hydrogen atoms होंगे, कार्बोकैटाइन बनेगा मार्कोनिकॉफ रूल के तहत, जैसा कि हमने अभी देखा, ठीक है। तो हमारे पास क्या हुआ, ये ये सी एच थ्री हम कह लें अगर इसको, C H three single bond C H two और O S O three H, ठीक है, अल्काइल हाइड्रोजन सल्फेट्स बनते हैं। ये जब वाटर के साथ हाइड्रोलाइज होते हैं तो क्या होता है यहाँ पर हमारे पास कि यहाँ पर एक हाइड्रोजन है तो ये ओ के साथ अटैच हो जाता है, अल्कोहल बन जाते हैं corresponding C H three C H two O H, और बाकी जो हमारे पास बचा है ये ओ एच वाटर का, ये इसके साथ चला जाता है और हमारे पास क्या बना देता है, दो हाइड्रोजन मिलेंगे, H two S O three पहले है और एक ऑक्सीजन यहाँ पर H two S O four, ठीक है। ये क्या किस तरह से रिएक्शन होता है, न्यूक्लियोफाइल हाइड्रोजन को अपने साथ लगा लेता है, सी एच थ्री बन जाता है और यहाँ पर सी एच टू जो रह जाते हैं, कार्बोकैटाइन रह जाता है, उसके साथ ये पूरा O S O three H attach हो जाता है। O S O three H की सूरत में हाइड्रोलाइज होते हैं, अल्कोहल्स पैदा करते हैं। फिर एडिशन ऑफ हेलोजन्स है हमारे पास।
ये हमारे पास क्या है, एक्स टू ऐड होता है, ठीक है, और विसिनल डाइहेलाइड्स बनेंगे। इस तरह से मैकेनिज्म देखते हैं। ब्रोमीन का मॉलिक्यूल है, ठीक है, एक ब्रोमीन जो है वो हम पार्शियल नेगेटिव हो सकता है और एक ब्रोमीन पार्शियल पॉजिटिव हो सकता है। ये कब होगा कि जब चार्ज डेंसिटी ब्रोमीन पर कब सेपरेट होगी, जब अल्कीन का मॉलिक्यूल ब्रोमीन के पास आएगा तो ये चूँकि रिच इन इलेक्ट्रॉन है, इसके इलेक्ट्रॉन्स की डेंसिटी दूसरी तरफ चली जाएगी, ये पार्शियल पॉजिटिव हो जाएगा। पाई इलेक्ट्रॉन्स इस पर अटैक करेंगे, न्यूक्लियोफाइल की सूरत में अटैक करेंगे और इसको अपने साथ लगा लेंगे। दोनों कार्बन्स की इक्वल शेयरिंग होगी, ब्रोमोनियम आयन बनेगा, बी आर पे पॉजिटिव साइन होगा और एक बी आर हमारे पास लीविंग ग्रुप के तौर पे लीव करेगा। फिर यही बी आर न्यूक्लियोफाइल के तौर पे एक्ट करेगा और यहाँ पर अटैक करेगा कार्बन पे, किसी भी कार्बन पे, और ये ब्रोमीन का बॉन्ड अनस्टेबल जो है ये टूट जाएगा, यहाँ से एक बी आर सीधा हो जाएगा और एक बी आर दूसरी तरफ दूसरे कार्बन पे आकर अटैच हो जाएगा। ठीक है, एक बी आर इस तरफ, दूसरा बी आर यहाँ पर आके अटैच हो गया। Molecular bromine B R two, ठीक है, ये टेस्ट हम यूज़ करते हैं हेलोजिनेशन या ब्रोमीन वाटर का टेस्ट किसके लिए, ताकि डबल बॉन्ड को हम डिटेक्ट कर सकें। बी आर टू मॉलिक्यूल का कलर पहले क्या होता है, पर्पल कलर होता है मॉलिक्यूलर ब्रोमीन का, देन जब ये अलग-अलग हो जाता है तो ये ब्राउन हो जाता है। ठीक है, तो ये हमारे पास एडिशन ऑफ हेलोजेंस है। इसी तरह से लास्ट रिएक्शन है एडिशन रिएक्शन का, addition of hypohalous acid. Halogens जब वाटर में मिलती हैं, ठीक है, तो ये क्या बनाती हैं, हमारे पास एक हेलोजन का एटम एक्स एच के साथ लग जाता है, एक्स एच, और हाइड्रोक्सिल दूसरे हेलोजन के मॉलिक्यूल को ले लेता है, एच ओ एक्स बना देता है। ये एच ओ एक्स किसके साथ अटैच होगा, हाइड्रोक्सिल अटैच हो जाता है किसके साथ, एक कार्बन के साथ, और दूसरे कार्बन के साथ जो है वो एक्स अटैच हो जाता है। ठीक है, एक के साथ एक्स और एक के साथ ओ एच, क्योंकि दोनों हमारे पास ये नेगेटिव रिएजेंट्स हैं। इस कंपाउंड को हम हेलोहाइड्रिन कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट एडिशन रिएक्शंस हम देखेंगे नेक्स्ट वीक के लेक्चर में। अल्लाह हाफिज़।